हेलो तोस्तो तोस्तो आज की हम लोग की इस वीडियो में पाथ करने वाले हैं सुरे कुमार के 50 के बारे में तो चलिए अब हम लोग की इस वीडियो को शुरू करतेते हैं तो दोस्तों सबसे पहले में आपको पता देता हूँ कि सुझे कुमान अपना टैप्यूट मैच खेल रहे थे तोस्तों जाब अब दूसरा मैच खेल रहे थे लेकि पैटिंग वह पहली पाथ करे थे और अपने पैली पैटिंग करते हुए पहली पॉल पे उन्होंने एक बड में तो दोस्तों सुर्य कुमान का पचासा सिर्फ उसीफ 28 केंदों में बना था और इनके इस पचासे में कुल छे चौक के शामिल थे और दो बड़े बड़े चुक के शामिल थे और अगल बात करते हैं सुर्य कुमान के इस टाइक रेट की तो दोस्तों उनका इस टाइक र देखा चाहे तो जे दोडी सी सही लेकिन एक अच्छी स्ट्राइक रेट मानी चाहती है टी-20 मैंच में और दोस्तों उन्होंने अपने पहले ही मैंच में इतना खतरनाफ परशेशन करके दिखा दिया तो दोस्तों जे तो बात कर लिए हमने सूरे कुमार के पच्चास से की ब बार में तो दोस्तों सूरे कुमार ने कुल 579 बनाए थे वह बिसीर फॉसीफ ठटीवन के इन्टों में और इनके इस 579 में कुल जह चोके शामिल थे और तीन लंबे-लंबे-च्छके शामिल थे और आपने ये थमनेल में ही देख लिया होगा इनका टॉटल स्कॉर और अग 579 दोन को दोस्तों अकर देखा चाहे तो यह स्ट्राइग डिट बहुत अच्छी स्ट्राइगेड बार 9 में में दोस्तों अकर बात करीं की शूरय कुमार और आउट कैसे हुए तो शुर्य कुमार यातफ सेयम करंब के पॉल पर आउट हो सूरे कुमार एक बड़ा ओवर्ग करना चाते से सायम करने की पहरी बाल पर उन्होंने छखका चड़ दिया था और दूसी बाल पर भी छखका चड़ना चाते से सूरे कुमार यादा फ्लेक की डैवी मला ने उनका कैच पकड़ लिया फिर जवकिनल हो और इसमें इतने देल लगा लगिन तब Elect इशूरे कुमार आपटी निकले अमसी बात कर दीए ने बात कर लिए विन्होंने सूरे कुमार के अप alta 의 total स्कोडिन के बारे में तो अब हम बबात कर ले थे जो सुरी कुमान ने तीन छक्के मारे थे वो आखिगा कितने किते मिटर के कही थे तो जो सुरी कुमान ने पहला 6 मारा था वो कह तो 75 मिटर का जो कि एपड़ा 6 भी माना जाता है और ये पहली ही पॉल पे मारा था और जो दूसर सिक्स मारा था वो मारा था कुल 79 मिटर का और जो तीसरा और आखरी सिक्स मारा था वो मारा था कुल 62 मिटर का और जो सुद्री कुमार की इस पारी का सबसे चोटा सिक्स है तो जी तो बात के लिए हमने सिक्स डिस्टेंस की तो मुझे लगता है मुझे जो आपको बताना था वो मैं आपको बता चुका हूँ तो चलिए देखते हैं कैसे मारे सुरी कुमार ने वो दिन चखके तो मैं आपको बता है